हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने ही चैनल में जिसका नाम है CricketExpert। तो सुबह से ही मुझे इतने मैसेज आ चुके हैं ना, मेरा इंस्टाग्राम अगर आप अभी खोल के देख लोगे जो मैंने हैंडल दे रखा है वहाँ पर रिक्वेस्ट आई है, कमेंट सेक्शन पर रिक्वेस्ट आई है कि भैया इंग्लिश टी ट्वेंटी ब्लास्ट के बारे में बता दो, वाइटैलिटी टी ट्वेंटी कप शुरू हो गया है इसके बारे में बता दो। तो एट लास्ट पहली वीडियो आज के मैच की, आज की इंग्लिश टी ट्वेंटी ब्लास्ट की पहली वीडियो। जैसे मैंने आपको telegram पर बताया था कि किस हिसाब से मैं अभी आपको पूरी की पूरी डिटेल देने वाला हूँ, उसी के हिसाब से दूंगा मैं, मतलब आपको सब कुछ बता दूंगा हर एक प्लेयर के बारे में, पर पूरे stats नहीं है वो वो अभी कुछ रिसेंट मैचेस के stats हैं उनके, जिनके प्लेयर्स के मैं stats लेकर आया हूँ ना, वो रिसेंट मैचेस के stats हैं। यहाँ पर अभी हम दोनों टीम्स की बात कर लेंगे, इसके बाद शायद मैं, अ, यॉर्कशायर और नॉटिंघमशायर का जो मैच है ना, शायद ये वाला कवर करूं, पता नहीं, अभी अभी कुछ कह नहीं सकता, शायद ये कवर कर भी सकता हूं और कवर नहीं भी कर सकता, क्योंकि अभी सीपीएल की वीडियो बनानी है आपको, सीपीएल का अपडेट भी देना रात को, तो उस हिसाब से अभी देखता हूं। अगर यॉर्कशायर के मुझे stats मिलते हैं और आपको मतलब मुझे पूरी इन्फॉर्मेशन मिलती है, अगर मैं आपको बता सकता हूं तभी मैं वीडियो लेकर आऊँगा, वरना नहीं लेकर आऊँगा। उसके बाद यहाँ पर अगर मैं बात करूँ इंग्लिश टी ट्वेंटी ब्लास्ट में Derbyshire और Leicestershire का पहला मैच, पहला मुकाबला होने वाला है दोनों ही टीम्स का। यहाँ पर ये तीन, मतलब ये दो मुकाबले लगा एक बैक टू बैक होंगे, अलग-अलग ग्राउंड पर हो रहे हैं मैचेस। जैसे हमें जो, अ, टेस्ट मैचेस जो देखने को मिले, जो काउंटी के टेस्ट मैचेस थे, वैसे ही वाला हिसाब है भैया, एक ग्राउंड पे तो होने नहीं वाले। अब आप देखो जो पहला वाला चल रहा है, जो अभी तक चल रहे हैं, उसकी अगर मैं बात करूँ तो उसमें पहला जो है एक तो हो गया अबंडन, वो तो हो गई नहीं, रो-, अ, वहाँ पे तो रेन ही चल रही है। एक दूसरा जो मैच है उस अभी वहाँ पर भी रेन चल रही है। तीसरा मैच चल रहा है, मतलब दो मैच चल रहे हैं अभी तक और दो नहीं चल रहे हैं। ईसेक्स और मिडल सेक्स का मैच जो मतलब बहुत सारी वीडियोस आपको मिल गई होंगी उसके ऊपर, तो वो तो अभी चल ही नहीं रहा है, वो तो ये मान के चलो शायद वो मैच ही कंप्लीट ना हो, ऐसा भी हो सकता है। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो, तो यहाँ पर अभी हम पूरे के पूरे stats डिस्कस कर लेंगे। अभी, अभी तक अगर आपने Telegram Channel अब, अ, ज्वाइन नहीं करा, Telegram Channel ज्वाइन कर लो, क्योंकि फाइनल अपडेट आपको वहीं पर ही मिलने वाला है। Telegram Channel पर ही फाइनल अपडेट मिलेगा, शायद, अ, dream11 पर इसकी सारी की सारी अपडेट, मतलब लाइनअप की अपडेट तो वहीं पर आ जाएगी, कोई दिक्कत ही नहीं है। टॉस अपडेट मैं कर दूंगा, उसकी कोई दिक्कत नहीं है। टीम अपडेट मैं कर दूंगा, टीम अपडेट और टॉस अपडेट आपको जो मिलने वाला है वो मिलेगा आपको telegram पर। telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहीं से जुड़ना है। तो अभी चलिए हम शुरू करते हैं इस मुकाबले का सारा का सारा stats. तो मैच डिटेल की अगर हम बात करें, छठा मुकाबला है आज के दिन का। यहाँ पर अगर आप देखो, मतलब वही है पांचवा या छठा, यही मान के चलो, क्योंकि अगर मैं यहाँ पर पांचवा लिख दूंगा तो वही वाली बात है, एक ही बात है यार, पांचवा छठा दोनों मैचेस एक ही टाइम पे शुरू हो रहे हैं, तो पांचवा लेना आपको पांचवा ले लो, छठा लेना छठा ले लो, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ इंडियन टाइमिंग के हिसाब से ग्यारह बजे में मैच लाइव देखने को मिलेगा। उसके बाद दोनों ही अभी के लिए स्टार्टिंग में तो देखो अभी तो एक एक मैच भी नहीं हुआ दोनों टीम्स का, तो दोनों ही नई टीम्स हैं, दोनों को ही आपको देखना पड़ेगा, दोनों के बारे में ही आपको अभी पूरी की पूरी डिटेल लेनी पड़ेगी। दोनों टीम्स यही चाहेंगी कि जीतें। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ 90% चांसेस हैं इसमें रेन होने के, तो ये देखो भैया चांसेस कितने ज़्यादा रेन होने के, शायद मुकाबला ना हो। मैं ये भी नहीं कह रहा कि मुकाबला होगा, शायद ये पूरा ही रद्द हो जाए। जैसे आपको पहला मुकाबला देखने को मिला ना, एक जो मैच अबंडन हुआ जिसका एक सेकंड में देख लूँ ज़रा, नॉर्थहैम्पटनशायर का जो मैच था वो पूरा का पूरा रद्द हो गया है, तो वैसे ही हमें शायद ये देखने को मिल जाए, ऐसा ही कुछ हो सकता है। अभी कुछ कह नहीं सकते, शायद ऐसा हो सकता है कि रेन उस वक्त के लिए ना हो या कुछ छोटा मैच हमें देखने को मिले, तो वो अभी के लिए तो कुछ पता नहीं। pitch report की अगर मैं बात करूँ तो बैलेंस्ड पिच है, आपको बॉलिंग में भी बढ़िया करती हुई दिखेगी, बैटिंग में, पर बॉलिंग में स्पिनर्स नहीं, हमारे लिए पेसर्स बढ़िया होंगे, तो हम जो है यहाँ पर पेसर्स पिक करने वाले हैं। अब यहाँ पर प्रॉपर playing 11 क्या रहने वाली है और उनके stats क्या रहने वाले हैं, यहाँ पर आप देख लो भैया, एल रीस 325 रन 10 विकेट्स, बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस। और ये रिसेंट की कुछ परफॉर्मेंस मैं लेकर आया हूँ, सारे के सारे इनके करियर stats तो मैं लेकर नहीं आया हूँ। उसके बाद यहाँ पर अगर मैं बात करूँ बी गेस्ट हमारे पास है जो इनका विकेट कीपर है, उसके बाद बिली हमारे पास है 453 रन इसने बनाए हैं। उसके बाद यहाँ पर अनुज हमारे पास, अनुज दाल, ये आप ट्राई कर सकते हो, ये प्लेयर आपके पास एक अवेलेबल है, ग्रैंड लीग में आप ट्राई कर सकते हो। वेन मैडसन की अगर मैं बात करूँ 464 रन 0 विकेट इसने करी है। उसके बाद यहाँ पर 0 विकेट मतलब ये बॉलिंग करवा सकता है, ठीक है। उसके बाद एल डुप्लॉय की अगर मैं बात करूँ 312 रन, एडवर्ड यहाँ पर हमारे पास रहेंगे। फिर उसके बाद मैट क्रिचले रहेंगे, रन 94 विकेट 17। टॉम वुड और सैम कॉर्नर में से कोई एक हमें खेलता हुआ दिखेगा। उसके बाद यहाँ पर जो है हमारे पास फिन है, 94 मैचेस में 11 विकेट इसने चटकाई हैं। एलेक्स ह्यूजेस हमारे पास हैं, यहाँ पर अगर आप देखो 87 मैचेस में 10 विकेट इसने चटकाई हैं। अब यहाँ पर आप देखो जो मैं नीचे नोट लिखा है वो भी ध्यान से देखना, लूस जो रीस है हमारे पास वो आपको ओपन करता हुआ दिखेगा किसके साथ, बिली गोल्डमैन के साथ। और उसके बाद फॉलोअप कौन करेगा, मतलब तीसरे नंबर पर कौन आएगा, वो आएगा वाइन मेडसन। तो ये तीन प्लेयर आपको ओपन और मतलब वहाँ तक आते हुए दिख जाएंगे नंबर तीन तक। फिर उसके बाद मैट क्रिले की और लुइस की अगर मैं बात करूँ तो ये दोनों प्लेयर आपको ऑलराउंडर करके देंगे, मतलब ऑलराउंडिंग प्लेयर है हमारे लिए। फिर उसके बाद माइकल और यहाँ पर सैम कॉर्नर आपके लिए की बॉलर्स होने वाले हैं इस टीम के। उसके बाद बिली गॉर्डन की अगर मैं बात करूँ तो ये जो है अपनी टीम का कप्तान है, Derbyshire का कप्तान है। फिर उसके बाद मिचेल की अगर मैं बात करूँ, मिचेल और सैम कॉर्नर यहाँ पर डेब्यू करते हुए हमें दिख सकते हैं। जैसे मैंने आपको बताया दोनों के दोनों प्लेयर की बॉलर हैं और अभी तक डेब्यू मतलब अभी तक खेले नहीं है इस क्लब के लिए, तो यहाँ पर ये डेब्यू करते हुए दिख सकते हैं, बहुत बढ़िया हमें परफॉर्म करते हुए दिख सकते हैं। इनकी सिलेक्शन थोड़ी सी कम आपको देखने को मिलेगी, तो यहाँ पर आप इन्हें अपनी टीम में ज़रूर रखना। उसके बाद यहाँ पर अगर मैं लैंकशायर की अगर बात करूँ तो दो हैं भैया, अब ये कंफ्यूज मत हो जाना कि एक तो सुबह अभी खेल ही रही है वो लैंकशायर है और ये इसका नाम अलग है, लेंचर शायर इसका नाम है, तो वो आपको देखना है। उसके बाद यहाँ पर अगर मैं बात करूँ सी एकरामैन एक बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है इस टीम का।
कप्तान वाइस कप्तान इसे ही बहुत ज़्यादा रखा हुआ है, तो देख लेना। ये अगर चल गया तो सारी टीमें चल जाएंगी, नहीं चला तो भैया सब खत्म है, सारे के सारे ग्रैंड लीग में देखते रह जाएंगे, ताकते रह जाएंगे एक दूसरे की आंख कि यार ये चला गया आगे, ये चला गया आगे, हमारा तो कप्तान ही नहीं चला। तो कॉलिन एकरमैन अगर रख भी सकते हो ग्रैंड लीग में, कोई दिक्कत नहीं है, पर थोड़ा सा रिस्की ऑप्शन भी ट्राई करना ग्रैंड लीग में। और ये ऐसे मत करना कि भैया वीडियो पूरी नहीं देखोगे फिर वही वाली बात है, मैं टीम प्रोवाइड करवाऊंगा एंड में और फिर आप बोलोगे कि यार आ, मतलब क्रिस लिन मैंने कप्तान रख दिया, तो वो वाली टीम यार थी ही ग्रैंड लीग की, आपने स्मॉल लीग में लगाई ही क्यों। अब यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, हमारे पास हैरी हैं 175 रन, फिर उसके बाद एरन 248 रन के साथ तीन विकेट, उसके बाद कैलम हमारे पास है 57 रन में 12 विकेट इसने चटकाई है। उसके बाद गैविन हमारे पास है 12 मैचेस में विकेट इसने नौ मतलब 12 रन और नौ विकेट। फिर उसके बाद जी डेनली आपको पता है आयरलैंड के लिए खेलता है, बहुत बढ़िया प्लेयर है, बढ़िया परफॉर्म करके दे सकता है। तो यहाँ पर आप देखो भैया एक हज़ार इकहत्तर रन और जो विकेट चटकाई हैं वो बत्तीस सौ कितने मैचेस में चटकाई हैं, वो चटकाई हैं फोर्टी एट मैचेस में, छः जो है इसने फिफ्टीज़ करे हैं, तो बहुत बढ़िया आपको परफॉर्म करके दे सकता है। उसके बाद यहाँ पर विल डेविस दो विकेट, ओ सॉरी आठ विकेट और दो रन। फिर उसके बाद बेन माइक तैंतीस रन और यहाँ पर आप विकेट्स देख सकते हो, दो विकेट इसने चटकाई हैं। उसके बाद L Hill wicket keeper option, बहुत इंपॉर्टेंट ऑप्शन आपको ज़्यादातर यही दिखेगा। दो सौ सात रन इसने अभी रिसेंट के मैचेस में बनाया। उसके बाद हैरी डियटन की अगर मैं बात करूँ वन फिफ्टी एट रन और टॉम टेलर आपके पास हैं। अब ये नोट देख लो भैया, हैरी जो हमारे पास हैं और एरन, ये दोनों की बैट्समैन अपनी टीम के लिए। उसके बाद टॉम टेलर हमारे पास और विल विलियम्स हमारे पास जो हमारे लिए जो है की बॉलर्स रहेंगे। सी एक्रामैन एक बहुत बढ़िया की प्लेयर है ऑलराउंडिंग सेक्शन में हमारे पास, ऑलराउंडिंग की जो, जो हमारे पास है, जैसे मैंने दोबारा लिख दिया है सॉरी उसके लिए, कॉलिन एक्रामैन जो है लीड मतलब लीड प्लेयर रहेगा इनका। उसके बाद आयरलैंड का जो ऑलराउंडर है ना वो मतलब जो जी डनली है वो लैंकाशायर के लिए यहाँ पर डेब्यू कर सकता है, अभी तक नहीं खेला है इस क्लब के लिए, तो आपको यहाँ पर डेब्यू करता हुआ दिख सकता है। तो अभी जो हम यहाँ पर पूरी की पूरी टीम डिस्कस कर लेते हैं। टीम की बात करने से पहले जिन भाई ने अभी तक Telegram Channel ज्वाइन नहीं करा, Telegram Channel ज्वाइन कर लो। जिन भाई ने अभी तक वीडियो लाइक नहीं करी है, चैनल सब्सक्राइब नहीं करा, दोनों काम कर लो, क्योंकि ऐसी वीडियोस और भी आती रहेंगी आपके लिए इस चैनल पर। अब यहाँ पर सबसे पहले ना ग्रैंड लीग की टीम बना रहा हूँ। अब ये मत बोल देना कि ये टीम आपने स्मॉल लीग में क्यों नहीं दी और वैसा, तो ये आप वही वाली बात है, पूरी वीडियो देख लिया करो, आपको पता लग जाएगा यार कौन सी टीम क्यों है और कहाँ पर है। अब यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, एल हिल एक आपके पास एक बहुत इंपॉर्टेंट ऑप्शन है ग्रैंड लीग में, सब में स्मॉल लीग ग्रैंड लीग हर जगह यूज़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद यहाँ पर हमारे पास एच शिंडवल हैं, शायद ये ना खेले, इसकी जगह जो हमारे बी गेस्ट हैं दूसरी टीम में से बी गेस्ट हमें खेलता हुआ दिख सकता है। उसके बाद यहाँ पर बैटिंग सेक्शन में आ जाओ, डब्ल्यू मैडसन आपके पास है, बी गोल्डमैन आपके पास है, ये दोनों प्लेयर बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर उसके बाद ए लिली आपके पास है, ए लिली आपको खेलता हुआ दिख सकता है। एल do ploy जिसकी सिलेक्शन बहुत कम है, ग्रैंड लीग में हमारे लिए बहुत बढ़िया रह सकता है। एक एच डियरडन है जो अगर आप खेले, अगर playing 11 में आए तो बहुत बढ़िया ग्रैंड लीग में रहने वाला है मेरी, तो ग्रैंड लीग की टीम ही बना रहा हूँ तो ग्रैंड लीग में ही मैं रखूँगा। एल डू प्ले हमारे पास है और उसके बाद जो मैं लेकर जाऊँगा वो लेकर जाऊँगा डब्ल्यू मेडसन को। उसके बाद ऑलराउंडिंग सेक्शन की अगर मैं बात करूँ तो सी एक्रामैन हमारे पास है, फिर उसके बाद जी डेनली हमारे पास है। देखो सी एक्रामैन है, जी डेनली है, एल रीस है, ये देखो ये दोनों प्लेयर तो बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद जी डनली आप रख सकते हो अपनी ग्रैंड लीग में। उसके बाद जो एक थोड़ा सा रिस्की ऑप्शन जिसकी सिलेक्शन बहुत कम है, एफ ह्यूडसन बहुत बढ़िया ऑप्शन है, तो ये अगर आप ट्राई करना चाहो ग्रैंड लीग में कर सकते हो। नीचे अगर आप देखो तो नीचे ज़्यादा बढ़िया ऑप्शन नहीं है, मुझे लगता है ग्रिफिट खेल सकता है और अगर ये खेलता है तो आप ग्रैंड लीग में ऐसे भी ट्राई कर सकते हो। तो अभी ऑलराउंडिंग सेक्शन में ग्रैंड लीग में कौन कौन से लेकर जा रहा हूँ वो भी मैं आपको बताता हूँ। ये चार प्लेयर्स जो मैंने सेलेक्ट करे हैं। उसके बाद और बॉलिंग सेक्शन पे आ जाते हैं अब हम। बॉलिंग सेक्शन की अगर मैं बात करूँ W Davis, R Rampaul, R Rampaul की सिलेक्शन बहुत ज़्यादा है, शायद ये ना खेले, पर अभी के लिए अगर आप लेकर जाना चाहते हो ले जाओ। वही वाली बात है, अगर एंड टाइम पे playing 11 नहीं आई ना और अगर ये अनाउंस नहीं हुई playing 11 तो आप परेशान हो जाओगे कि ये प्लेयर खेलेगा या नहीं खेलेगा। तो अभी के लिए मैं ड्रॉप कर रहा हूँ इसको, पर मैं अगर ये खेलेगा तो मैं इसे पक्का लेकर जाऊँगा। उसके बाद यहाँ पर जो हमारे पास डब्ल्यू डेविस हैं, फिर उसके बाद सी पियर्सन बहुत बढ़िया, सी राइट एक बहुत बढ़िया पिक रहेगी अगर ये खेलता है, शायद नहीं खेलेगा ये, अभी तक मुझे नहीं लगा कि ये, और मुझे कहीं पर पता भी नहीं लगा कि ये नहीं मतलब खेलेगा, तो इस हिसाब से मैंने इस प्लेयर को पिक नहीं कर रहा हूँ। एस कॉर्नर एक आपके लिए बहुत बढ़िया प्लेयर है, आपको मैंने बताया भी, एक की बॉलर है अपनी टीम के लिए। ई बार्नस हमारे लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट है ग्रैंड लीग में, तो ई बार्नस में लेकर जा रहा हूँ। यहाँ पर कप्तान वाइस कप्तान की अगर मैं बात करूँ, G Denly as a grand league captain और यहाँ पर वाइस कप्तान मेरे पास जो रहेगा वो डब्ल्यू मैडसन। ये ग्रैंड लीग की टीम है, ग्रैंड लीग में कप्तान वाइस कप्तान आपको बता चुका हूँ। अब यहाँ पर जो है दूसरी टीम्स की बात करें, स्मॉल लीग की टीम की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर एल हिल, डब्ल्यू मैडसन, फिर उसके बाद यहाँ पर B Goldman, L do play, फिर उसके बाद C Ackerman as a captain, G Denly, फिर उसके बाद एल रीस, फिर उसके बाद एम हमारे पास जो है क्रिचले हैं, फिर उसके बाद यहाँ पर डब्ल्यू डेविस हैं, सी पार्कसन है, फिर उसके बाद यहाँ पर एस कॉर्नर है। पूरी की पूरी टीम हमें बहुत बढ़िया परफॉर्म करती हुई दिखेगी। स्मॉल लीग में हेड टू हेड में आप आराम से ट्राई कर सकते हो। दूसरी टीम भी यही है भैया, दूसरी टीम भी अगर आप चाहो स्मॉल लीग पर स्मॉल ग्रैंड लीग में आपके लिए ज़्यादा बढ़िया रहेगी। स्मॉल ग्रैंड लीग में अगर आप ट्राई करते हो तो वहाँ पर मुझे लगता है ज़्यादा बढ़िया परफॉर्म करेगी। अगर आप चाहो थोड़ा सा रिस्क लेना तो स्मॉल लीग में भी लेकर जा सकते हो इस टीम को, पर स्मॉल लीग के लिए थोड़ी सी रिस्की आपको पता लग गई होगी। जो उनसे बढ़िया बढ़िया प्लेयर मैंने बताए थे वो आपको स्मॉल लीग वाली टीम में प्रोवाइड करवा चुका हूँ। एल हिल, ए लिली हमारे पास है, वाइस कप्तान यहाँ पर डब्ल्यू मैडसन है, बी गोल्डमैन है, फिर उसके बाद सी एक्रामैन है, ए यूजीज हैं, एल लीस हैं, फिर उसके बाद यहाँ पर सी सॉरी एम कार्ट्सले हैं, फिर उसके बाद डब्ल्यू डेविस हैं, फिर उसके बाद यहाँ पर सी पियर्सन है और उसके बाद एस कॉर्नर। पूरी की पूरी टीम हमें बहुत बढ़िया परफॉर्म करती हुई दिखेगी स्मॉल ग्रैंड लीग में। एक स्मॉल लीग की टीम, एक स्मॉल ग्रैंड लीग की टीम, एक ग्रैंड लीग की टीम आपको प्रोवाइड करवा चुका हूँ। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो लाइक कर दीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, क्योंकि ऐसी वीडियोस और भी आती रहेंगी आपके लिए इस चैनल पर।